हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है UBORN ACADEMY में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा 6 से कक्षा 10 तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। कक्षा 7 के अंतर्गत साइंस का यह दूसरा चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है nutritioninanimals, प्राणियों में पोषण। इससे पहले हम इस चैप्टर का एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने मनुष्य के digestivesystem के बारे में एक्सप्लेनेशन पार्ट दिया था, यानी एक लेआउट हमने तैयार किया था। उसमें हमने जनरली, अ, 6 पार्ट्स में क्या किया था, उसको डिवाइड किया था। बक्कल कैविटी कहा था उसके अंदर फर्स्ट हमने, उसके बाद ओसोफेगस कहा था, उसके बाद स्टमक, फिर smallintestine, large intestine and finally anus. तो ये क्या था हमारे पास, जो हमारी एलिमेंट्री कनाल है तो उसके क्या है डिफरेंट कंपार्टमेंट्स हैं जिसके थ्रू क्या होता है, भोजन धीरे धीरे आगे बढ़ता है और उसका पाचन किया जाता है और लास्ट में उसको मल के रूप में शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो ये एक हमने एक लेआउट देखा था जिसके अंदर हमने, हमने बक्कल कैविटी को डिटेल देखा था। उसके बाद हमने डिफरेंट टाइप्स के टीथ के बारे में एक्शन पार्ट दिया था। तो ह्यूमन बींग्स में 4 टाइप्स के टीथ होते हैं, incisor, canine, premolar and molars. तो 4 डिफरेंट टाइप्स के टीथ थे। तो बक्कल कैविटी वाला पार्ट हम पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे, पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं nutritioninanimals part 2, activity 2.3। Take 2 test tube, label them A and B. In test tube A, put 1 teaspoon of boiled rice. In test tube B, keep 1 teaspoon of boiled rice after chewing in it for 3 to 5 minutes. आपको क्या करना है, दो परखनलियाँ लेनी है, उन्हें लेबल कर देना है, उनका नाम दे देना है ए और बी। फिर उसके बाद उसमें आपको जो टेस्ट ट्यूब ए है उसमें क्या करना है, आपको बॉइल्ड राइस रखना है और टेस्ट ट्यूब जो बी है उसमें आपको जो बॉइल्ड राइस था उसको चबा देना है, मतलब मुंह में उसको चबाना है कुछ देर तक। उसके बाद क्या करना है, उसको टेस्ट ट्यूब बी में रखना है। Add 3-4 millilitre of water in both the test tube. जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है, दो अलग-अलग टेस्ट ट्यूब लिए गए हैं तो उसमें आयोडीन सोल्यूशन प्लेस किया गया। तो आयोडीन क्या हमारे पास स्टार्च का, अ, टेस्ट होता है, तो वही पार्ट यहाँ पर कह रहे हैं। तो हमें क्या करना है, दोनों टेस्ट ट्यूब में क्या करना है, 3 से 4 मिलीलीटर क्या करना है, हमें आयोडीन की कुछ बूंदें डालनी है। Now pour 2-3 drops of iodine solution in each test tube and observe. उसके बाद क्या करना है, हमें पानी मिलाने के बाद उसमें 2-3 बूंद क्या डालनी है, हमें आयोडीन विलयन की डालनी है या आयोडीन सॉल्यूशन की डालनी है और उसको हमें ऑब्जर्व करना है, उसका अवलोकन करना है कि उसमें क्या चेंजेस आते हैं। Why is there a change in colour in the test tube. अभी आपसे पूछ रहे हैं, यहाँ पर क्वेश्चन किया जा रहा है कि टेस्ट ट्यूब जो है उसमें कलर क्यों चेंज हुआ, या उसकी, अ, जो परखनली है वो परखनली में उनका जो कलर है यानी जो रंग है उस रंग में क्यों परिवर्तन आया। तो आपको याद होगा इससे पहले हमने कहा था कि जो स्टार्च है, स्टार्च को जो टेस्ट किया जाता है वो आयोडीन के साथ कैसा कलर देता है, ब्लू ब्लैक कलर देता है, यानी नीला काला रंग देता है या ब्लू कलर देता है। तो वो क्या होता है, उसमें स्टार्च उपस्थित होगा। अगर ऐसा नहीं आया तो इसका मतलब क्या होगा, उसमें स्टार्च अनुपस्थित होगा।
Discuss the result with your classmate and your teacher. The saliva breaks down the starch into sugars. उसके बाद क्या होता है, जो रिजल्ट आएगा उसको अपनी क्लासमेट से क्या करना है, आपको डिस्कस करना है या टीचर से डिस्कस करना है। तो हमारे जो मुंह है उस मुंह में क्या निकलती है, <coughs> टायलिन एंजाइम निकलता है, यानी लार जो होता है उसमें क्या होता है, टायलिन होता है। तो वो क्या कर देता है, जो स्टार्च होता है उस स्टार्च को क्या कर देता है, उससे छोटे, यानी जो स्टार्च था बिगर मॉलिक्यूल था, जो मंड का पार्टिकल था, उसको उसने किस में बदल दिया, शुगर में क्या कर देता है, बदल देता है। अब इसमें देखेंगे तो हमारे पास क्या होता है, जो बॉइल्ड राइस था उसमें कोई भी लार अभिक्रिया नहीं कर पाया, तो इसका मतलब क्या होगा, उसका रंग कैसा होगा, ब्लू ब्लैक कलर उसका आएगा। जबकि जो हमारे पास क्या होगा, जो बॉइल्ड राइस जो हमने चबा के राइस रखा हुआ है तो उसमें कोई भी कलर चेंजेस नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारे पास दो अलग अलग टेस्ट ट्यूब दिखा रखी है। टेस्ट ट्यूब ए, इस टेस्ट ट्यूब ए में क्या होगा, जो इसका कलर होगा ये कैसा आ जाएगा, बॉइल्ड राइस का कैसा आएगा, ब्लू ब्लैक कलर आएगा। जबकि जो हमारे पास क्या होगा, जो चबाया हुआ चावल है यानी च्यूड राइस जो है उसमें कोई भी कलर चेंज नहीं होगा। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो टेस्ट ट्यूब ए था उसका ब्लू ब्लैक कलर यानी उसमें स्टार्च क्या होगा, उपस्थित होगा। जबकि जो दूसरी टेस्ट ट्यूब थी उसमें क्या हो गया, उसकी अभिक्रिया जो हमारी लार निकली उसके साथ क्या होगी, पूरी की गई। तो इस ढंग से क्या हुआ, हमारे पास स्टार्च का टेस्ट हम परफॉर्म कर सकते हैं। The tongue is a fleshy muscular organ attached at the back to the floor of the buccal cavity. यानी जो हमारा जीभ है, जो हमारी जीभ है वो क्या है, एक मस्कुलर ऑर्गन है। कैसे हमारे पास मांसी पेशी अंग हमारे शरीर का, फ्लैशी मांसी फ्लैशी मस्कुलर ऑर्गन जिसे क्या बोलते हैं, मांसल पेशी अंग कहते हैं। तो हमारा जीभ क्या है, एक मा, मांसल पेशी अंग है जो पीछे की ओर back side, back to the floor of the buccal cavity. हमारी जो मुख गुहिका है, आपने देखा होगा अपनी जीभ, तो मुख गुहिका जो होती है, हमारा जो माउथ होता है, माउथ को जो पीछे की जो फ्लोर है, अपर पार्ट जो है, फ्लोर जो है, उससे क्या होती है, अटैच्ड होती है। It is free at the front and can be moved in the all direction. अगर हम अपनी जीभ की बात करें तो इसका जो आगे वाला भाग होता है, इसका जो अग्र भाग होता है, वो क्या होता है, स्वतंत्र होता है, फ्री होता है, मुक्त रूप से होता है। तो उसको हम किसी भी दिशा में क्या कर सकते हैं, मुड़ा सकते हैं। उसको हम किसी भी डायरेक्शन में क्या कर सकते हैं, मुड़ा सकते हैं। आपने देखा होगा जीभ को देखिए, मुंह में चारों तरफ घुमाइए तो जीभ का जो फ्रंट एरिया है वो क्या होगा, चारों तरफ घूम जाएगा। जबकि जो बैक वाला एरिया है वो एक जगह क्या है, फिक्स है। वो जो बैक पार्ट है उस पर क्या होगा, फिक्स्ड होगा, तो उसको हम मूवमेंट नहीं कर सकते। तो फ्रंट साइड का क्या कर सकते हैं, हम आसानी से मूवमेंट कर सकते हैं। Besides it mixes saliva with the food during chewing and helps it swallowing food. यह क्या करता है, हमारे जो शरीर में जो सलाइवा निकलता है, हमारी जो लार निकलती है, उसको क्या करता है, भोजन के साथ क्या करता है, मिक्स करता है और भोजन को चबाने में क्या करता है, हेल्प करता है, और भोजन को निगलने में क्या करता है, हेल्प करता है। तो ये क्या हमारे जीभ के क्या है, कार्य है। हमने क्या कहा, जो जीभ है वो क्या करता है, सलाइवा को मिक्स करता है भोजन के साथ। उसके बाद क्या होगा, उसको चबाने में भी सहायता करेगा, मतलब चबाएंगे तो हम दांतों से, लेकिन भोजन को लेफ्ट और राइट मतलब दांतों के बाएं भाग और दाएं तरफ ले जाना होगा तो उसमें कौन हेल्प करेगा, हमारी जीभ उसमें हेल्प करेगी। उसके अलावा क्या होगा, अगर हमें भोजन को निगलना होगा तो उसमें भी क्या करेगा, हमारी जीभ क्या करेगी, वहां पर सहायता करेगी। We also taste food with our tongue. हमारे जो भोजन का जो स्वाद होता है, भोजन का कैसा स्वाद है, तो वो भी किसकी सहायता से लिया जाता है, हमारे जीभ की सहायता से हम उसका अनुभव कर पाते हैं कि वो भोजन मीठा है, खट्टा है, नमकीन है, या किस टेस्ट यानी उसका भोजन का टेस्ट कैसा हो रहा है, तो उसको हम क्या कर सकते हैं, अपनी जीभ की सहायता से करते हैं। We can find out the position of taste, position of taste buds by the following activity. हमारे पास क्या है, नेक्स्ट में यहाँ पर एक एक्टिविटी दिखा रखी है, तो उसके बाद क्या होगा, हम इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, हमारी जीभ का एक डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन दिखा रखा है, region of the tongue for the different taste. तो ये जीभ है हमारे, ये जीभ का पार्ट हो गया। इसका जो ये वाला पोर्शन है, ये इसका बैक पोर्शन है, जो हमारे पीछे फ्लोर पे क्या होगा, अटैच्ड होगा, जो फिक्स होगा। इसका जो फ्रंट एरिया है, तो यहाँ पर क्या होगा, जो ये वाला पोर्शन है हमारा, तो यहाँ पर क्या, एक बार दोबारा हम देख लेते हैं इसको। तो हमारे पास ये वाला जो पोर्शन होगा, ये कैसा है, बीटर, ठीक है, कड़वा, कड़वाहट जो होती है हमारे जीभ में, वो इस पोर्शन से क्या कहता है, उसका टेस्ट किया जाता है। ये वाला जो पोर्शन है, सबसे फ्रंट वाले एरिया जो है, ये मीठा यानी स्वीट, स्वीट टेस्ट होगा, तो हम इसकी सहायता से कर सकते हैं। इधर वाला जो पोर्शन दिखा रखा हमने यहाँ पर, ये कैसा होगा, सॉल्टी यानी जो नमकीन टेस्ट आएगा वो हमारे इस पोर्शन से आएगा। और ये वाला जो पोर्शन हमारे पास सार, तो ये कैसा टेस्ट करेगा, जो खट्टा होगा उस खट्टे का क्या करेगा, यहाँ पर अनुभव करेगा। तो ये हमारे जीभ के क्या थे, डिफरेंट टेस्ट बड्स थे, कहाँ पर किस तरह के स्वाद को हम क्या करते हैं, अनुभव कर पाते हैं, तो ये यहाँ पर दिखाया गया है। एक्टिविटी 2.4, अब टू पॉइंट एक्टिविटी फोर में हमारे पास क्या होगा, जो डिटेल पार्ट होगा कि उसमें कौन कौन से भाग हैं, तो उसको हम देख रहे हैं। Prepare a separate sample each of sugar solution, common salt solution, lemon juice, juice of crushed neem leaf और बिटर गार्ड। तो हमारे पास क्या है, जो हमारे पास हमें क्या लेना, अलग अलग विलयन को क्या कर लेना, हमें तैयार कर लेना है। एक क्या लेना हमें, शुगर सॉल्यूशन, मीठा, शुगर मतलब क्या होता है, मीठा, तो मीठा विलयन बना लेना है। दूसरा हमें नमकीन, कॉमन सॉल्ट यानी नमकीन विलयन बना लेना है। तीसरा हमें लेमन जूस, खट्टा विलयन बना देना है। चौथा हमें juice of crushed neem leaf, यानी जो हमारे पास नीम की लीफ होगी या बिटर गॉर्ड यानी जो करेला होगा, या फिर जो हमारे पास क्या है नीम की लीफ है, उसको क्या करना हमें जूस बना देना है। तो हमें चार तरह के क्या बनाने हैं, जूस बनाने हैं, और उसको हमें क्या करना है, परफॉर्म करना है कि टेस्ट परफॉर्म करना है कि उनका टेस्ट हमारे जीभ में कहाँ कहाँ पर किया जाता है। Blindfold one of your classmate and ask her him to take out the tongue and keep it in straight and flat position. उसके बाद क्या करना है, अपने, अपने क्लासमेट यानी आपके जो uh, साथी हैं उनसे क्या करना है, किसी एक मित्र की आंखों में क्या कर, कर देनी है, आपने पट्टी बांध देनी है और उसके जीभ बाहर निकालकर सीधे रखने के लिए हमें कहना है, यानी हमें कहना है स्ट्रेट, यानी उसकी जो जीभ होगी उसको स्ट्रेट रखने के, के लिए करना, फ्लैट मतलब आगे की तरफ क्या करना है, हमें उसके सीधे स्ट्रेट में खड़े कर जीभ रखने के लिए कहना है। Use a clean toothpick to pick, uh, to put the above samples one by one on different areas of the tongue as shown in given figure. Use a new toothpick for each sample. हमें क्या करना है, जो हमारे पास क्या होगी, जो जीभ है, अभी पिछला हम डायग्राम देख लेते हैं, तो यहाँ पर क्या हमने कहा था ना कि डिफरेंट एरियाज में क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स के टेस्ट किए जाते हैं, तो वही कह रहे हैं। तो हमारे पास क्या है, हमें एक टूथपिक लेना है, उसके बाद जो विलयन लिया था ऊपर, जो हमने यहाँ पर क्या बनाया था, सोल्यूशन बनाया था, sugar solution, salt solution, lemon juice या फिर डिफरेंट टाइप्स के जो सोल्यूशन बनाए थे, उसको हमें उसकी जीभ में क्या करना है, अलग अलग भागों में क्या करना है, प्लेस करना है और उसका टेस्ट करने के लिए कहना है। Ask the classmate which area of the tongue could detect the sweet, salty, sour and bitter substances. आपने अपने दोस्त से पूछना है कि उसने मीठे का अनुभव कहाँ पर किया, सॉल्ट, सॉल्टी यानी नमकीन अनुभव कहाँ पर किया, खट्टा कहाँ पर हुआ और उसको कड़वाहट का जो टेस्ट है वो हमारी जो टंग है उसके किस एरिया में लगा। Now write down the observation and level given figure, repeat this activity with other classmate. उसके बाद क्या करना है, हमारे पास जो भी ऑब्जर्वेशन थे उसको क्या करना है, हमें जो जीभ का एक टेस्ट, हमारे पास जो डायग्राम दिखा रखा है, ये वाला डायग्राम NCERT में डायग्राम खाली दिखा रखा है, हमने यहाँ पर क्या कर दिया, इसको फिल कर दिया, तो उसको क्या करना हमें देखना है। तो हमारे पास वापस दोबारा देख लेते हैं, इसमें जो बीटर है वो इस एरिया में आएगा जीभ के, स्वीट यानी जो मीठा है वो इस एरिया में, सॉल्टी यहाँ पर आएगा और सार टेस्ट जो होगा हमारे जीभ के इस एरिया में आएगा। तो हमारे क्या होते हैं, ये जीभ जो है उसके डिफरेंट जो एरियाज होते हैं वहाँ पर क्या होते हैं, डिफरेंट टेस्ट बड्स होते हैं। उस टेस्ट बड्स की हेल्प से क्या करता है हम अपने जीभ में क्या करते हैं, जो भोजन का जो स्वाद या जो भी हम विलयन यूज कर रहे हैं तो किस तरह का उसका स्वाद होगा, तो उसको क्या करते हैं हम यहाँ पर देख पाते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम, द food pipe oesophagus. अगला क्या हमारे पास, फूड पाइप यानी जो ग्रसिका है, उस ग्रसिका में भोजन कैसे आगे बढ़ता है, तो उसके बारे में क्या करें हम डिस्कस कर रहे हैं। The swallowed food passes into the food pipe और ऑसोफेगस, यानी जो हम, हमने जो भोजन निगला हुआ था उस भोजन को हम ऑसोफेगस यानी जो ग्रास नलिका होती है या हमारी जो भोजन नली होती है उसमें क्या करते हैं हम आगे की तरफ क्या कर देते हैं, भेज देते हैं, यानी भोजन ग्रास नलिका में आगे की तरफ क्या होता है, जाता है। लुक एट गिवन फिगर। इसके बाद क्या होगा हमारे पास, जो ग्रास नली होगा उसका चित्र दिखाया जाएगा। The food pipe runs along the neck and the chest. जो हमारे फूड पाइप है वो क्या होता है, हमारी जो नेक है गर्दन से होते हुए कहाँ हमारे चेस्ट की सहायता से क्या होता है, आगे की तरफ क्या करता है, वृद्धि करता है। Food is pushed down the movement of the wall of the food pipe, यानी जो हमारा भोजन है वो भोजन क्या होता है, धीरे धीरे उसको आगे की तरफ क्या किया जाता है, धक्का लगाया जाता है, ताकि वो भोजन क्या करे, हमारे जो ग्रास नलिका है, ग्रास नलिका से आगे की तरफ क्या होगा, धीरे धीरे सरकता रहे, यानी उसमें धीरे धीरे जो भोजन होगा वो आगे की तरफ क्या होगा, बढ़ते हुए जाएगा।
Actually this movement takes place through, uh, throughout the alimentary canal and pushes the food downwards. उसके बाद जो होगा हमारे भोजन क्या होगा, धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ते रहेगा, मूवमेंट उसका आगे की तरफ होता रहेगा। हमारे जो आहार नाल है उस आहार नाल में क्या होगा, आगे की तरफ उस भोजन को क्या किया जाएगा, धक्का दिया जाएगा और धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएगा और धीरे धीरे करके उसका पाचन आगे होते जाएगा। यानी हमारे पास जैसे आपने पाइप देखा होगा, उस पाइप में क्या होता है, जैसे पानी आगे की तरफ जाते रहता है तो वैसे ही क्या हुआ वहां पर भी क्या होता है, जो भोजन है उस भोजन को आगे की तरफ बढ़ा दिया जाता है। At times the food is not accepted by our stomach and it is and is vomited out. जब कभी क्या होता है, हमारा भो-, जो आमाशय होता है वो हमारे भोजन को स्वीकार नहीं करता है, तो हमारा जो हमने जो भोजन लिया, जो ग्रास नल, ग्रास नलिका द्वारा जो हमने भोजन लिया उसको क्या होता है, वोमिट किया जाता है, यानी उल्टी के द्वारा उसको शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। कभी कभी क्या होता है, आपने देखा होगा, आपको अगर उल्टी हो रही है तो उसमें क्या होता है, जो हमारा भोजन होता है उसको क्या होता है, हम शरीर से बाहर निकाल देते हैं। Recall the instance when you vomited after eating the eating and think of the reason for it. जरा इस घटना को याद कीजिए कि जब कभी आपको उल्टी हुई तो उस समय क्या होता है। Discuss with your parents and teacher. अपने टीचर अध्यापक से और जो अपने पेरेंट्स हैं तो उनसे क्या करना आपको डिस्कस करना है कि ऐसा क्यों होता है कि हमारा जो हमने जो भोजन लिया था वो भोजन कैसे, यानी जो भोजन था हमारा वो हमें क्यों पाचन नहीं हुआ और वो शरीर से क्यों बाहर निकाला गया। नेक्स्ट, द स्टमक, आमाशय। The stomach is a thick walled bag. जो हमारा आमाशय है वो एक थैलीनुमा है जिसकी जो बाहरी दीवार होती है, यानी जो उसकी जो दीवारें हैं, वॉल है, वो क्या थोड़ा सा मोटी है, थिक वॉल्ड है, यानी मोटी भित्ति वाले क्या हमारा थैलीनुमा संरचना है। आमाशय क्या हमारा मोटी भित्ति वाला क्या होगा, एक थैलीनुमा संरचना होगी। Its shape is like a flattened U and it is the widest part of the alimentary canal. इसका जो आकार है वो अंग्रेजी का जो यू आकार होता है, यू है, उस यू के आकार का होता है। और जो एलिमेंट्री कैनाल का जो सबसे चौड़ा भाग है, वाइडेस्ट भाग होगा, वो क्या होगा, हमारा आमाशय होगा। यानी आमाशय क्या अपने आप में बहुत ज्यादा चपटा, ठीक है, आकृति का है। It receive food from the food pipe at one end and opens into the smallintestine at the other. जो हमारा भोजन है, जो, जो हमारी, आ, स्टमक है, वो क्या करता है, जो हमारा फूड पाइप है, यानी जो हमारे पास क्या है, ओसोफेगस है, यानी जो हमारी ग्रास नलिका थी, वो एक तरफ स्टमक उससे जुड़ा रहता है और दूसरी तरफ किससे जुड़ा रहता है, smallintestine से। यानी जो हमारा आमाशय है वो दो अलग-अलग जगह से क्या करता है, ज्वाइंट हुआ रहता है, एक हमारा फूड पाइप से ओसोफेगस यानी ग्रसिका से, और दूसरी तरफ किससे जुड़ा रहता है हमारा, अ, जो smallintestine है, जो हमारी क्या है, छोटी आंत है, क्षुद्रांत है, तो उससे क्या होता है, वो अटैच्ड रहता है।
The inner lining of the stomach secretes mucus, hydrochloric acid and digestive juices. जो हमारे स्टमक है उसकी जो भीतरी जो क्या है आंतरिक जो संरचना है वो किसका, म्यूकस का श्लेष्म, जिसको म्यूकस को हिंदी में क्या बोला जाता है, श्लेष्म बोला जाता है। तो म्यूकस का हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया, एंड डाइजेस्टिव जूसेस को क्या करता है, सिक्रेट करता है, उनका क्या करता है, स्रावण करता है। यानी जो हमारा आमाशय है उसकी जो भीतरी लाइनिंग है, आंतरिक जो लाइनें हैं वो क्या करता है, म्यूकस का स्राव करती है, सिक्रेशन करती है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड अम्ल है अपने आप में, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सिक्रेशन करती है और डाइजेस्टिव जूसेज यानी जो पाचक रस होते हैं उनका क्या करते हैं, सिक्रेशन करते हैं। The mucus protect the lining of the stomach, यानी जो हमारा म्यूकस है, श्लेष्म है, वो आमाशय के आंतरिक अस्तर की क्या करता है, सुरक्षा करता है। The acid kills many bacteria that enter along the, uh, along with the food and makes the medium in the stomach acidic and help in the digestive juices to act. जो हमारा एसिड, जो हमारा हाइड्रोक्लोरिक शरीर में जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलता है वो क्या करता है, जो भोजन के साथ हमने जो भोजन खाया है उसके साथ जो आने वाले जीवाणु होते हैं उन जीवाणु को क्या कर देता है, नष्ट कर देता है। और भोजन को कैसा माध्यम प्रदान कर देता है, अम्लीय माध्यम प्रदान कर देता है। और हमारे पास जो डाइजेस्टिव जूसेज हैं, जो पाचक रस है, उनको भी क्या करता है, उन पे भी क्या करता है, उनको पाचन करने में क्या करता है, हेल्प करता है, माध्यम को अम्लीय कर देता है। और जो पा-, पाचक रस यानी जो जठर रस होते हैं उनको आसानी से उन प्रोटीन को, आ, डाइजेस्ट करने में क्या करता है, हेल्प करता है। The digestive juices break down the proteins into simpler substances, यानी जो हमारा डाइजेस्टिव जूस निकला हुआ है, यानी हमारे शरीर में जो पाचक रस निकला हुआ है वो प्रोटीन को किसमें तोड़ देता है, प्रोटीन्स को सिंपलर सब्सटेंसेस यानी जो अमीनो एसिड्स होते हैं उनमें क्या कर देता है, तोड़ देता है। यानी हमारे जो स्टमक है, स्टमक की भीतरी, अ, जो इनर वॉल है, इनर वॉल में म्यूकस का सिक्रेशन होता है, हाइड्रोक्लोरिक हो गया, डाइजेस्टिव जूस हो गया। हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या कर देता है, जो भोजन होता है उसमें जो बाहर से आए हुए बैक्टीरियाज को क्या कर देता है, किल कर देता है। और उसके अलावा क्या करता है, जो आमाशय में जो भोजन का जो माध्यम होता है उसको क्या करता है, अम्लीय माध्यम प्रदान करता है। उसके बाद जो हमारे डाइजेस्टिव जूसेज जो निकले हुए हैं वो क्या करता है, हमारे भोजन में जो प्रोटीन होता है उस प्रोटीन को क्या करता है, छोटे, उससे छोटे जो सब्सटेंसेज होते हैं, जैसे हमने कहा अमीनो एसिड्स, ठीक है, तो उन अमीनो एसिड्स में क्या कर देता है, उनको तोड़ देता है या ब्रेक डाउन कर देता है। Movement of food in the oesophagus of the alimentary canal, जो हमारे जो एलिमेंट्री कैनाल है उस एलिमेंट्री कैनाल में कैसे भोजन का मूवमेंट किया जाता है, ओसोफेगस वाला जो पार्ट है उसको यहाँ पर डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन किया गया है। द smallintestine, छोटी आंत, smallintestine को क्या बोलते हैं हम, छोटी आंत।
The smallintestine is highly coiled and is about 7.5 metres long. यानी हमारी जो छोटी आंत है, उस छोटी आंत क्या होती है, अपने आप में बहुत ज्यादा कॉइल्ड है, बार इधर उधर क्या है, घूमी हुई है, कॉइल्ड है। It is about 7.5 metres long. इसकी जो लंबाई है लगभग कितनी है, सात मी-, सात दशमलव पाँच मीटर, यानी साढ़े सात मीटर क्या होती है अपने आप में लंबी होती है। smallintestine क्या हमारी बहुत ज्यादा कॉइल्ड है, कुंडलित आकार की है और इसकी लंबाई लगभग कितनी है, साढ़े सात मीटर है। यानी भोजन जो होता है हमारे मोस्टली जो भोजन हम, अ, खाते हैं वो smallintestine में ही क्या होता है, पाचन होता है। It receives secretion from the liver and the pancreas. ये क्या करता है, जो liver और जो पैंक्रियास यानी जो अक-, अ, यकृत और जो अग्न्याशय से जो रस स्रावित किए जाते हैं, यानी भोजन को पचाने के लिए जो जूसेस निकलते हैं, ज-, उनको क्या करता है, रिसीव करता है। हमारे शरीर में जो liver और जो पैंक्रियास से जो क्या करते हैं, सिक्रेशन होता है, स्रावण जो किया जाता है, रसों का जो स्रावण किया जाता है उसको क्या करता है, प्राप्त करता है। Besides its wall also secrete juices. इसके अतिरिक्त इसकी जो कुछ, अ, जो भित्तियां होती है वो क्या करते हैं, कुछ, अ, जूस यानी जो रस होता है उसका क्या करते हैं, सकरा-, अ, सिक्रेशन करती हैं, स्रावण करती हैं। यानी जो पाचक रस होते हैं उन पाचक रसों को क्या करती है, स्रावण करती हैं। The liver is a reddish brown gland. जो हमारा liver है वो अपने आप में क्या है, रेडियस ब्राउन ग्लैंड है। कैसे, लाल भूरे रंग की क्या हमारी ग्रंथि है। Situated in the upper part of the abdomen of the right side. यानी जो हमारा अमाशय है, एब्डोमेन है, उसके जो दाहिने भाग है उस दाहिने भाग की तरफ क्या होता है, ये अवस्थित रहता है। It is the largest gland in the body. यह हमारे शरीर में क्या होता है, सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है। जो अमाशय हमारे, वो हमारे अमाशय क्या है, हमारे शरीर की क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है, largest gland. It secretes bile juices that is stored in a sac called the gall bladder. यह क्या करता है, बाइल जूसेस यानी जो पित्त रस होता है उस पित्त रस का क्या करता है, स्रावण करती है। यानी जो हमारा liver है वो क्या करता है, पित्त रस का क्या करती है, स्रावण करती है, सिक्रेट करती है और उसको एक थैलीनुमा संरचना जिसे क्या बोलते हैं हम, पित्ताशय बोलते हैं, उसमें क्या किया जाता है, इकट्ठा किया जाता है। The biles play an important role in the digestive of fats. जो हमारे पास क्या होता है, जो बाइल होता है, जो पित्त रस होता है, वो वसा के पाचन में क्या करता है, अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी जो बाइल होता है, the bile play an important role in the digestive fat. यानी जो बाइल है वो क्या करेगा, जो फैट है, जो वसा है, उस वसा के पाचन में क्या करेगा, मुख्य भूमिका निभाएगा। तो ये क्या था हमारे पास, liver. liver को याद रखिएगा, ये हमारे शरीर की क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है, largest gland of the human beings.
The pancreas is a large cream coloured gland located just below the stomach. यानी जो हमारा अग्न्याशय है वो हल्के पीले रंग का, क्रीम कलर्ड, क्रीम कलर्ड यानी जो हमारा क्या होगा, पीले रंग की क्या है अपने आप में ग्रंथि है। और कहां पर लोकेटेड है, below, just below the stomach, यानी जो हमारा आमाशय है उस आमाशय के नीचे की तरफ क्या होगी, क्या होगी इसकी स्थिति है। The pancreatic juice, juice act on carbohydrate, fats and proteins. Pancreatic juice जो निकल रहा है वो किस पे एक्ट कर रहा है, कार्बोहाइड्रेट हो गया, फैट वसा हो गया, protein, and changes them into simpler forms. जो पैंक्रियाटिक जूस यानी अग्न्याशय से जो रस निकलते हैं, अग्न्याशय जो रस निकलते हैं वो क्या करता है, हमारे पास जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं, प्रोटीन है और जो वसी वसा है उनको क्या करता है, उससे छोटे रूपों में क्या कर देता है, तोड़ देता है। यानी जो कार्बोहाइड्रेट है बिगर मॉलिक्यूल, जैसे स्टार्च कहा या मंड कहा हमारे पास, ठीक है, बिगर मॉलिक्यूल है कार्बोहाइड्रेट के, तो उसको ग्लूकोज में तोड़ देगा। फैट के जो फैटी एसिड्स वाले पार्ट होंगे उनको क्या करेगा, उससे छोटे रूपों में क्या करेगा, तोड़ेगा। और जो प्रोटीन है, प्रोटीन को किसमें तोड़ देगा, अमीनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन की सबसे छोटी श्रृंखला है वो क्या है, अमीनो एसिड्स, तो उनको क्या करेगा, अमीनो एसिड्स में क्या करेगा, चेंज कर देगा, या उनको छोटे रूप में क्या करेगा, तोड़ देगा। The partially digested food now reaches the lower part of the smallintestine where the intestinal juices complete the digestion of all components of the food. यानी जो अग्न्याशय है उसके बाद जो भोजन है वो भोजन क्या होता है, हमारे जो smallintestine है यानी जो हमारी क्या है क्षुद्रांत है उसके निचले भाग में पहुंच जाता है। और वहां पर क्या गया था, उस उसमें जो भी जो डाइजेस्टिव जूसें निकलेंगी वो क्या करता है, उसका पूर्ण रूप से क्या कर देते हैं, पाचन कर देते हैं। हमारे पास क्या होंगे, जो डाइजेस्टिव जूसें निकलेंगे वो क्या करेंगे, जो फूड पार्टिकल्स के जो बिगर मॉलिक्यूल्स हैं उनको किसमें तोड़ देंगे, उससे छोटे मॉलिक्यूल में क्या करेंगे, ब्रेक डाउन करेंगे। The carbohydrate get broken into simple sugar. इससे पहले भी हम बता चुके हैं जो कार्बोहाइड्रेट होगा उसको किसमें तोड़ दिया जाता है, शुगर में, यानी जो ग्लूकोज होगा उस ग्लूकोज में क्या किया जाता है, उसको तोड़ दिया जाता है। Such as glucose. Fats into fatty acids, यानी जो वसा होता है उस वसा को वसी अम्ल में बदला जाता है, जैसे कि ग्लिसरॉल में। और प्रोटीन जो होते हैं उन प्रोटीन को किसमें तोड़ दिया जाता है, अमाइनो एसिड्स में क्या करते हैं हम उसको ब्रेक डाउन कर देते हैं। तो ये क्या हमारे पास जो smallintestine है उस smallintestine में जो जूसेस सेक्रेशन हो रहा था वो क्या करेंगे, इस ढंग से कार्य करेंगे। और जो भोजन होगा उसको मोस्टली यहाँ पर क्या किया जाता है, पाचन किया जाता है। कार्बोहाइड्रेट किसमें टूट जाएगा, कार्बोहाइड्रेट ब्रोकन इनटू किसमें, शुगर, जिसे क्या बोला हमने ग्लूकोज। फैट किसमें टूट जाएगा, फैटी एसिड्स, जिसे क्या बोला हमने ग्लिसरॉल। और प्रोटीन जो होगा किसमें टूट जाएगा, अमीनो एसिड्स में। तो ये क्या हमारे पास इस ढंग से इसके कंप्लीट किया जाएगा।
Next, absorption in the smallintestine, यानी जो हमारे पास छोटी आंत है उसमें कैसे भोजन, जो पचा हुआ भोजन था उसको कैसे अवशोषण किया जाता है। The digestive food can pass into the blood vessels in the wall of intestine, यानी हमारे जो आमाशय है, छोटी आंत है, smallintestine है, उस smallintestine में क्या होगा, जो पचा हुआ भोजन होगा वो ब्लड वेसल्स मतलब पचे हुए भोजन को विलाई की सहायता से क्या करेंगे, हम उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे और उसको कहाँ तक पहुँचा दिया जाएगा, हमारे ब्लड तक उसको पहुँचा दिया जाएगा। This process is called absorption. इस प्रोसेस, इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं हम, एब्जॉर्प्शन की प्रक्रिया बोलते हैं। The inner wall of the smallintestine have thousands of finger like outgrowths, यानी जो हमारी छोटी आंत है, smallintestine है, उसमें हजारों की संख्या में क्या होते हैं, उंगलियों की तरह क्या होती है, बाहर को निकली हुई क्या होती है, संरचना होती है। यानी उंगली जैसी जैसी हमारी फिंगर्स है, वो फिंगर लाइक क्या होती है, हमारी बाहर को निकली हुई क्या होती है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, जो क्या करती है, जिनका नाम क्या है, villi. These are called villi, इनका नाम क्या है, विलाई। तो ये क्या करती है, विलाई क्या करती है, जो पचा हुआ भोजन होता है उस पचे हुए भोजन को क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। Can you guess what the role of villi could be the intestine? क्या आप यह अनुमान लगा सकते हैं, गेस कर सकते हैं कि जो विलाई होती है उनका हमारे शरीर में क्या उपयोग है या उनका क्या भूमिका रह सकती है। तो ये क्या करते हैं, विलाई क्या करते हैं, अपने से क्या करते हैं, भोजन जो आएगा उसको क्या करते हैं, धीरे धीरे क्या करते हैं, मूवमेंट इनका होता है। मूवमेंट होने के बाद क्या करते हैं, भोजन को, जो पचा हुआ भोजन है उसको एब्जॉर्ब करने के बाद उनको कहाँ सप्लाई दे देते हैं, ब्लड वेसल्स में, यानी हमारी जो रक्त वाहिकाएं होती है उन रक्त वाहिकाओं में क्या होता है, उस पचे हुए भोजन को भेज दिया जाता है। The villi increase the surface area of the absorption of digested food, यानी जो विलाई होती है वो क्या करती है, जो हमारा पचा हुआ भोजन होता है उसको क्या करती है, लार्ज सरफेस एरिया देते हैं ताकि वो भोजन एब्जॉर्ब किया सके। Each villi, each villus has a network of thin and small blood vessels close to the surface, close to its surface. इसकी क्या होती है, बहुत सारे क्या होती है, नेटवर्क, पूरा ब्लड वेसल्स का क्या होता है, इसमें नेटवर्क के साथ क्या होता है, बिछा होता है, जाल जैसा बिछा होता है, जो क्या करता है, एब्जॉर्प्शन में सहायता करता है। सरफेस एरिया बढ़ जाएगा तो उससे क्या होगा, एब्जॉर्प्शन आसानी से हो सकता है। The surface area of villi absorb the digestive food materials. जैसे इसका सरफेस एरिया बढ़ा तो डाइजेस्टिव जो फूड पार्टिकल्स होंगे या फूड मटेरियल्स जो होगा उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, उसका क्या लेता है, अवशोषण कर लेता है। The absorbed substances are transported in via the blood vessels to different organs of the body where they are used to build complex substances such as the proteins required by the body. उसके बाद क्या होता है, जो एब्जॉर्ब यानी जो अवशोषित किया हुआ भोजन होता है, पचा हुआ भोजन होता है, उसको शरीर के विभिन्न भागों तक ट्रांसपोर्ट किया जाता है। किसकी सहायता से? ब्लड वेसल्स की सहायता से। यानी हमारे शरीर में जो ब्लड वेसल्स होती है, रक्तवाहिका होती है, वो पचे हुए भोजन को क्या करते हैं, शरीर के विभिन्न भागों तक, डिफरेंट ऑर्गन्स तक क्या करते हैं, उसको ट्रांसपोर्ट करती है। ये जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है, प्रोटीन है, तो जहां पर जिसकी रिक्वायरमेंट होती है तो उसको क्या जाता है, वहां पर भेज दिया जाता है। This is called assimilation. इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं हम? एसिमिलेशन की प्रक्रिया बोलते हैं, स्वांगीकरण। In the cells, glucose breaks down with the help of oxygen into carbon dioxide and water and energy is released. जहां पर क्या होता है, जो ग्लूकोज होता है वो ग्लूकोज को उससे छोटे रूपों में क्या किया जाता है, तोड़ दिया जाता है। ऑक्सीजन की सहायता हम श्वसन प्रक्रिया करते हैं, तो श्वसन में क्या होता है, ऑक्सीजन जाती है, तो ऑक्सीजन क्या करता है, ग्लूकोज से अभिक्रिया करने के बाद क्या कर देता है, उसको कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में क्या कर देगा, ब्रेक डाउन कर देगा और एनर्जी क्या करेगा, रिलीज करेगा। और उस एनर्जी का उपयोग हम अपनी डिफरेंट जो एक्टिविटी होती है उसमें क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो हमारे पास क्या था, बिगर मॉलिक्यूल कार्बोहाइड्रेट था। कार्बोहाइड्रेट को हमने उससे छोटे रूप में क्या, ग्लूकोज के रूप में तोड़ा। ग्लूकोज के बाद क्या हो गया, उसको हमने उससे छोटे रूप में ऑक्सीजन की सहायता से, यानी ग्लूकोज क्या करेगा, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा, तो उसके बाद क्या होगा, उसको कार्बन डाइऑक्साइड और जल के रूप में क्या कर देगा, तोड़ दिया जाएगा और हमारे शरीर को क्या मिल जाएगा, उससे एनर्जी मिल जाएगी। और इस एनर्जी का उपयोग हम डिफरेंट वर्क को, यानी हमें दौड़ना है, खेलना है, कूदना है, पढ़ाई करनी है, या जो भी एक्टिविटी हमें करनी है, तो उसके लिए क्या करता है, इस ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। The food that remains undigested and unabsorbed unabsorbed enters into the large intestine. यानी जो पचा हुआ, मतलब उसके बाद जो बचा हुआ भोजन है, जो अनडाइजेस्टेड फूड है, जो बचा हुआ भोजन या जो जिसका पाचन नहीं कर पाया शरीर, तो उसको क्या जाता है, आगे भेज दिया जाता है, किसमें, लार्ज इंटेस्टाइन में, बड़ी आंत में। अब हमारे पास क्या, लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत, जिसको हम बृहदांत भी बोलते हैं। The large intestine is wider and shorter than the smallintestine. यानी जो हमारी बड़ी आंत है वो चौड़ी है, किंतु जो हमारी छोटी आंत है उससे लंबाई में क्या है, छोटी है। यानी जो बड़ी आंत है उसकी चौड़ाई तो ज्यादा है, वाइडर है, ज्यादा चौड़ी है, बट लंबाई में क्या है, छोटी आंत, छोटी है। It's about 1.5 metre in length. इसकी लंबाई कितनी है, लगभग डेढ़ मीटर के आसपास। हमने देखा तो जो छोटी आंत हमारी, वो छोटी आंत क्या है, हाईली कॉइल्ड है। इसमें smallintestine के अपने आप में हाईली कॉइल्ड है, लगभग कितना, साढ़े सात मीटर क्या होती है उसकी लंबाई होती है। जबकि जो छोटी आंत है वो छोटी आंत की जो बड़ी आंत है, बड़ी आंत की लंबाई कितनी होगी, डेढ़ मीटर। तो नाम ही इसका बड़ी आंत है, लेकिन लंबाई में क्या है, छोटी है। Its function is to absorb water and some salts from the undigested food materials. ये क्या करता है, जो पानी है उस पानी को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, और सम सॉल्ट्स, कुछ मात्रा में क्या होता है, जो लवण होते हैं उनको क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, और जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है उसका भी क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो वाटर होता है उस वाटर का एब्जॉर्प्शन शरीर के किस भाग में किया जाता है। तो हमारे पास क्या है, जो लार्ज इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होगा, वाटर का एब्जॉर्प्शन किया जाता है, और कुछ मात्रा में जो सॉल्ट उपस्थित है वहां पर, तो उनको क्या करेगा, हमारे शरीर क्या करेगा, यहाँ से एब्जॉर्ब कर लेगा।
The remaining wastage passes into the rectum and remains these are semi solid faeces. उसके बाद क्या होता है, हमारे शरीर में जो बचा हुआ पार्ट है उसको क्या किया जाता है, शरीर के आगे सप्लाई किया जाता है रेक्टम में, जिसे क्या बोलते हैं हिंदी में मलाशय, जिसे क्या बोलते हैं हिंदी में मलाशय बोलते हैं। तो रेक्टम में क्या किया जाता है, इसको सप्लाई किया जाता है और वहां पर एक सेमी सॉलिड यानी अर्ध ठोस जो फीकस होता है उसमें क्या किया जाता है, इसको बदल दिया जाता है। The faecal matter is removed through the anus from time to time, यानी उसके बाद क्या होता है, तो फीकल होता है जो शरीर में बचा हुआ पार्ट जो कहा था हमने, ठीक है, मलाशय में पहुंच जाएगा और उसके बाद उसको शरीर से समय समय पर क्या जाता है, शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। This is called egestion. इसे क्या बोलता हम, इजेशन की प्रक्रिया कहते हैं। तो ये क्या थे हमारे पास पूरा, हमारे पास जो लार्ज इंटेस्टाइन है उसमें कैसे भोजन आगे बढ़ता है और उसको कैसे रेक्टम तक पहुंचा दिया जाता है और रेक्टम के बाद उसको कैसे शरीर से बाहर किया जाता है। तो ये क्या थी यहाँ पर पूरी प्रक्रिया थी। लार्ज इंटेस्टाइन से कैसे लास्ट जो फाइनल क्या हुआ, जो एनस है यानी जो हमारा गुदा द्वार था उससे शरीर से जो फीकस है उसको कैसे शरीर से बाहर उसका निष्कासन इजेशन किया जाता है, तो उसको हमने डिटेल किया था। तो ये हमारे पास क्या था, यहाँ पर हमारा जो ह्यूमन digestivesystem है वो क्या होता है, यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट होगा वो हमारे पास क्या हो, जो रूमिनेंट्स हैं, यानी जो क्या हमारे पास animals हैं, ठीक है, उन animals में कैसे digestivesystem को कंप्लीट किया जाता है, उनका digestivesystem कैसे होता है, तो उसके बारे में हम डिटेल करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, मिलते हैं अगले।